तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आपका बैंक अकाउंट Aadhar Card se लिंक है कि नहीं, आप कैसे चेक कर सकते हैं। क्या होता है कि अगर हमारा बैंक Aadhar Card se लिंक होगा तो हमारा हर अपडेट जो कि Aadhar Card से जो कि मिल जाती है। पहले क्या होती थी कि हमें पता नहीं चलता था ऑनलाइन कि हमारा Aadhar Card से हमारा बैंक अकाउंट लिंक है कि नहीं है, इसलिए हमें बैंक जाने की ज़रूरत पड़ती थी और हमें बार बार बैंक जाना पड़ता था कि हमारा Aadhar Card link है कि नहीं है। अगर लिंक भी होता था होता था तो हमें पता नहीं चलता था कि हमारा बैंक अकाउंट लिंक है कि नहीं है। बट आज हम आपको बताएंगे, दिखाएंगे कि आपका अकाउंट यानी बैंक अकाउंट Aadhar Card se लिंक है कि नहीं है। अगर आपके बैंक अकाउंट से Aadhar Card link हो जाते हैं तो अगर आपका अगर एटीएम नहीं मिल पाया है या अठारह साल से आप कम हैं तो आप कहीं भी दस हज़ार रुपये कैश विड्रॉल जो कि पैसा निकाल सकते हैं अपने Aadhar Card के माध्यम से। कहीं भी आप अपना Aadhar Card नंबर देकर और फिंगर देकर पैसा आप निकाल सकते हैं। तो अगर आप भी अगर Aadhar Card से पैसा निकालना चाहते हैं तो ईजिली निकाल सकते हैं और आप Aadhar Card से पैसा निकाल सकते हैं। कहीं भी ऑल इंडिया में अगर आपका Aadhar Card से बैंक अकाउंट लिंक है तो दस हज़ार रुपया आप निकाल सकते हैं। चलिए उसके लिए हम क्या करते हैं और दिखाते हैं कि आपका Aadhar Card से बैंक अकाउंट लिंक है कि नहीं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने पोर्टल पर आ जाना होगा। उसके लिए एक ब्राउज़र खोलना होगा जिसका नाम है क्रोम ब्राउज़र, जो कि सभी के मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र होती है। तो चलिए हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ आपको इस तरह से पेज खुल जाती है। उसके बाद अब आपको यहाँ टाइप करना होगा, यानी आपको यहाँ लिखना होगा ऑफिशियल वेबसाइट, आपको लिखना होगा U I D A I government dot in. आपको फिर से मैं रिपीट कर देना चाहता हूँ, U I D A I government dot in आपको लिखकर सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद बहुत सारे आपको यहाँ वेबसाइट देखने के लिए मिल जाती है। बट आपको क्या करना होगा, यू आई डी का एक ऑप्शन मिलती है, आ, आपको ये वाला ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। चलिए हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको हर प्रकार के लैंग्वेज मिल जाते हैं, इंग्लिश, हिंदी, मराठी, ये सब, अथी मराठी, तेलुगु जो भी है, ये सारे आपको लैंग्वेज मिल जाते हैं। तो बेटा हम क्या करेंगे, इंग्लिश पर सेलेक्ट कर लेंगे। हमारा लैंग्वेज इंग्लिश ही हमको सबसे बेस्ट लगता है और हमें आ, थोड़ा समझने में भी इंग्लिश हमारा थोड़ा सा बेसिक अच्छा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्क्रॉल करते हैं नीचे की ओर आ जाएंगे और यहाँ एक आपको ऑप्शन मिलती है देखने के लिए। आपको पहले नंबर अपना ये हेडिंग देख लेना है। जैसे ये आपको मिल जाती है आधार सर्विस, ये आपको देख लेना होगा। आधार सर्विस वाले पर क्या करना होगा, आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज खुलकर आ जाती है। उसके बाद अब यहाँ से क्या करना होगा, फिर यहाँ से आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आ जाना है। तो चलिए हम यहाँ वेरीफाई कर लेते हैं, अथी स्क्रॉल करते हैं नीचे की ओर आ जाते हैं।
उसके बाद यहाँ verify Aadhaar register mobile number पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद अब यहाँ से आपको क्या करना होगा, इंटर आधार नंबर आपको डालना होगा। जो भी आपका आधार नंबर होगा वो आपको यहाँ डाल लेना है। उसके बाद एक मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद ये कैप्चर आपको वेरीफाई करना होगा। तो चलिए हम सारा चीज़ फिल कर देते हैं। आपको इस तरह से डाल लेना है। हमने यहाँ अपना आधार नंबर डाल दिया, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद ये कैप्चर को, जो कि ये कैप्चर आपको सही से फिल करना है। बड़ा है तो बड़ा, छोटा है तो छोटा, नहीं तो आपको फिर से डालना पड़ेगा क्योंकि रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद सेंड ओटीपी पर हमें क्लिक कर देना होगा। अब जिस ही सेंड ओटीपी पर हम क्लिक करते हैं तो देखिए club not found the message in the request, ठीक है, ये मैसेज नहीं जा रहा है, यानी हमारा Aadhar Card से बैंक अकाउंट लिंक नहीं है। अगर लिंक होता तो यहाँ आपको सक्सेसफुल लिख देता है, जो कि जैसे हम यहाँ डाल रहे हैं तो देखिए क्या लिख रहा है, call not find the message in request to, ठीक है। तो आप इस तरह से पता कर सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है कि नहीं लिंक है। अगर आपका अब यहाँ से तो पता चल गया कि आपका मोबाइल नंबर सॉरी यहाँ आपका Aadhar Card से बैंक अकाउंट लिंक नहीं है, तो अब उसके लिए अब आपको क्या करना होगा, आपको अब बैंक अकाउंट में जाना होगा, यानी बैंक जाना होगा और बैंक में आपको एक आधार, आपको Aadhar Card को जीरोक्स करा लेना होगा और वहाँ आपको नीचे अगर आप ठेपा देते हैं तो ठेपा दीजिएगा या तो सिग्नेचर करते हैं तो सिग्नेचर कीजिएगा। सिग्नेचर करके और वहाँ आ, कोई एक स्टाफ होगा जो कि मैनेजर टाइप के होते हैं, जो कि वहाँ आपको देकर वेरीफाई कराना होगा और बोलना होगा कि सर हमारा ये Aadhar Card से बैंक अकाउंट लिंक नहीं है और हमें कहीं पैसे निकालने में Aadhar Card से असुविधा हो रही है, सर हमारा बैंक अकाउंट जो कि Aadhar Card से लिंक कर दिया जाएगा। आपको इतना ही बोलना है, बस वहाँ आपका लिंक कर दिया जाएगा। हमने आपको पूरा इस वीडियो में बता दिया था। आई होप ये वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।